टीटी 2013 परीक्षा के सॉल्वर्ड पेपर हम लोग हल करने जा रहे हैं मनोविज्ञान का। पहला प्रश्न है, कक्षा में अनुशासन बनाए रखने के लिए सर्वाधिक प्रभावशाली उपाय क्या है? पहला, अनुशासनहीन छात्रों को कक्षा से बाहर निकाल देंगे, शिक्षण को रोचक एवं व्यवहारिक बना देंगे, छात्रों के अभिभावकों को सूचित करेंगे, अनुशासनहीन छात्रों को विशेष सुविधाएँ प्रदान करेंगे। पहला तो इसलिए नहीं होगा कि अनुशासनहीन छात्रों को कक्षा से बाहर कर देंगे तो शिक्षा के अधिकार का हनन होगा। छात्रों के अभिभावक को सूचित करेंगे तो आप शिक्षा मनोविज्ञान की ट्रेनिंग लेंगे, शिक्षक कैसे हुए। तीसरा, अनुशासनहीन छात्रों को विशेष सुविधाएँ कहाँ से प्रदान करेंगे, जो सुविधाएँ उसी में आपको करना है। शिक्षण को रोचक एवं व्यवहारिक बनाना इसका सबसे बेस्ट आंसर है, पहला का बी। दूसरा बताइए प्रश्न आप, शैशवावस्था में बच्चों के क्रियाकलाप कैसे होते हैं? पहला, मूल परित्यक्तात्मक, संरक्षित, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक। तो शैशवावस्था में सभी बालक, कोई भी जाति धर्म का हो, लड़का लड़की हो, <clears throat> उसकी मूल प्रवृत्ति एक जैसा ही होता है। और चौदह मूल प्रवृत्तियों को किसने बताया? मैकडूगल ने बताया। क्वेश्चन नंबर दो का हम लोग डिटेल भी यहाँ से समझने जा रहे हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर दो का डिटेल ये है कि शैशवावस्था की प्रमुख विशेषता होती क्या है। शैशवावस्था का पहला विशेषता होता है कि शारीरिक विकास, दूसरा मानसिक विकास। याद रखिएगा, शारीरिक और मानसिक विकास सबसे तीव्र होता है किसमें? शैशवावस्था में। और किसमें? किशोरावस्था में। यही दोनों अवस्था जो है, यानी शारीरिक और मानसिक विकास सबसे तीव्र शैशवावस्था में और किशोरावस्था में होता है। बाकी सब अलग अलग अवस्था में होते हैं। देखिए तीसरा, कल्पनाशीलता सबसे अधिक किसमें होता है? शैशवावस्था में। कल्पनाशीलता का सबसे बड़ा एग्जाम्पल क्या है? कार्टून देखना, बिल्कुल कल्पना के जीना में देखना, कल्पना की दुनिया में जो है शैशवावस्था के बालक होते हैं। चौथा है मूल प्रवृत्ति आधारित जीवन शैशवावस्था की विशेषता होती है। सीखने की प्रक्रिया सबसे तेज होता है शैशवावस्था में, क्योंकि उनका दिमाग खाली होता है, दूसरों पर निर्भरता होता है, तो क्योंकि केयर करने के लिए मम्मी पापा सब लोग होते हैं और वो अपने काम स्वयं नहीं कर पाते हैं। आत्म प्रेम, अपने आप से प्रेम करते हैं, अपने आप को ही केंद्र मान के सारे वर्क करते हैं, उनको समाज से नैतिकता से कोई मतलब नहीं होता है। अनुकरण प्रवृत्ति बहुत तीव्र होती है, क्योंकि मैंने बताया आपको जो दिमाग खाली होता है। अकेले खेलने की प्रवृत्ति होती है, क्योंकि अभी वो विद्यालय गए नहीं रहते हैं, शैशवावस्था में रहते हैं और पाँच वर्ष के अंदर की उम्र होती है, तो वो अकेले खेलना पसंद करते हैं, अभी समाज का रूपरेखा वो नहीं देखे हैं। अबोध काल कहा जाता है शैशवावस्था को, अनोखा काल बाल्यावस्था को। यहाँ अबोध काल है तो क्या हो जाएगा? सबसे जो है शैशवावस्था। काम प्रीति वात्सल्य प्रेम, बच्चों को, छोटे बच्चों को किसी भी हम लोग देखते हैं तो पपी चप्पी लेते हैं, गोद में लेते हैं, उसे क्या बोलते हैं? काम प्रीति वात्सल्य प्रेम। ये शैशवावस्था की विशेषता होती है। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, जिन विद्यालय में समेकित शिक्षा दी जाती है उसके शिक्षकों को किस क्षेत्र में विशेष रूप से प्रशिक्षित करना चाहिए? पहला ऑप्शन है विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की पहचान और शिक्षण, दूसरा व्याख्यान विधि द्वारा शिक्षण, तीसरा क्रियात्मकता के साथ शिक्षण, चौथा उपयुक्त में से कोई नहीं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग ये जानते हैं कि समेकित शिक्षा क्या कहलाता है। यहाँ डिटेल हमने दे रखा है। देखिए समेकित शिक्षा किसे कहेंगे? समेकित शिक्षा के अंतर्गत निःशक्त बालक बालिकाओं की शिक्षा समान विद्यालय के माध्यम से उपलब्ध कराए जाने से होता है। समान विद्यालय में निःशक्त बालक बालिकाओं को आर्थिक सुविधा भी प्रदान की जाती है। इसे क्या कहते हैं? समेकित शिक्षा। अब बताइए तीसरा का सबसे बेस्ट आंसर क्या होगा? आंसर होगा पहला, कि विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की पहचान और शिक्षा करना। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, यानी आपका ये तीसरा का आंसर हो जाएगा पहला। क्लियर है? इसका आपने नोट किया ही था और इसका आपने क्या लिखा था? दो। क्लियर है? अब देखिए क्वेश्चन नंबर चार, कक्षा में विद्यार्थियों को अधिगम के लिए प्रेरित करने हेतु किस युक्ति का अनुप्रयोग आप नहीं करते हैं? अब देखिए क्या होगा कि कह रहा है, प्रश्न कह रहा है कि कक्षा में बच्चों को मोटिवेट करने के लिए आप किस युक्ति का प्रयोग नहीं करते हैं? छात्रों में स्वास्थ्य स्पर्धा स्थापित करेंगे, मोटिवेट होंगे, सही है। उन्हें आत्मगौरव की अनुभूति कराएँगे, मोटिवेट होंगे, सही है। उनकी अत्यधिक प्रशंसा कर देंगे तो खेल खराब हो जाएगा। इसलिए क्या होगा, चौथा का तीसरा आंसर होगा। इसमें नहीं प्रश्न दिया, याद रखिएगा, जिस प्रश्न में नहीं हो समझ जाइएगा वो प्रश्न कठिन है। जो प्रश्न का लैंग्वेज बिल्कुल सीधा हो समझ जाना वो प्रश्न बिल्कुल कठिन है। क्वेश्चन नंबर पाँच देखा जाए, तीन का विवरण मैंने दे दिया था, आप चाहे नोट कर सकते हो। पांचवा देखिए, बुद्धि एवं सृजनात्मक के किस प्रकार का संबंध पाया गया है? बुद्धि एवं सृजनात्मक में किस प्रकार का संबंध पाया गया है? पहला धनात्मक, दूसरा ऋणात्मक, तीसरा शून्य, चौथा ये सभी। याद रखिएगा, जब आपके पास बुद्धि रहेगी, बालक के पास बुद्धि रहेगी, तभी वो सृजनात्मक या क्रिएटिव चाइल्ड बनेगा। तो बुद्धि और सृजनात्मकता का आपसी सहसंबंध धनात्मक होता है। क्वेश्चन नंबर छः, अपनी कक्षा के एक विद्यार्थी की प्रवृत्ति को यदि शिक्षक बदलना है तो क्या करेगा, कैसे करेगा बदल जाए? पहला, विद्यार्थी के साथ कड़ाई से पेश आएगा या आना होगा। दूसरा, कक्षा के अन्य विद्यार्थियों को उससे न जाने योग्य दूरी बनाए रखने के लिए कहना होगा। तीसरा, उसके समूह के सभी सदस्यों की प्रवृत्ति बदलनी होगी। चौथा, विद्यार्थियों को पढ़ने के लिए प्रति प्रेरित करना होगा। यही तो पूछना चाह रहा है कि आप जो है आपकी कक्षा के एक विद्यार्थी की प्रवृत्ति को यदि शिक्षक बदलना चाहता है तो क्या करेगा? इसके बदलने के लिए क्या करेगा? विद्यार्थी को पढ़ने के प्रति प्रेरित करना होगा। आंसर होगा इसका चौथा। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, विकास का वही संबंध परिपक्वता से है। ध्यान दीजिएगा, जब विकास आगे बढ़ जाता है तो क्या प्राप्त करता है? परिपक्वता। तो वही सेम चीज पूछ रहा है, तो उद्दीपन का संबंध किससे होगा? पहला ऑप्शन है परिवर्तन, दूसरा प्रतिक्रिया, तीसरा प्रयास, चौथा परिणाम। हमेशा याद रखिएगा, उद्दीपन का परिपक्वता प्रतिक्रिया होगा। क्या होगा? प्रतिक्रिया। आप भी आंसर बोलते रहिए, अपने आप के अंदर रिवाइज भी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, पियाजे मुख्यतः पियाजे मुख्यतः किस क्षेत्र में योगदान के लिए जाने जाते हैं? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। पियाजे ने संज्ञानात्मक ज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया था। मैंने बताया था इसके पहले की वीडियो में कि संज्ञानात्मक या ज्ञानात्मक विकास किसे कहते हैं। वह ज्ञान, वह विकास जो हमारे स्वयं के अनुभव द्वारा होता हो, स्वयं जान के अनुभव करके जो ज्ञान प्राप्त करते हैं उसे ज्ञानात्मक विकास या संज्ञानात्मक विकास कहा जाता है। उसको जीन पियाजे ने दिया था, आप याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, जब कभी दो या अधिक व्यक्ति एक साथ मिलते हैं और एक दूसरे को प्रभावित करते हैं तो वे एक सामाजिक समूह का निर्माण करते हैं। यह कथन क्या है? आंशिक रूप से सत्य है, दूसरा सत्य है, तीसरा कदाचित सत्य है, चौथा असत्य है। इसका बेस्ट आंसर क्या होगा? ये सत्य है। क्वेश्चन नंबर नाइन टेन, निम्नलिखित में से किस समूह के बच्चों को समायोजन की समस्या होती है? पहला औसत बुद्धि के बच्चे, दूसरा ग्रामीण बच्चे, तीसरा अध्ययनशील बच्चे, चौथा कुशाग्र बच्चे। आप बताएँगे इसमें से, बताइए किस समूह के बच्चों को समायोजन की समस्या होगी? आंसर होगा दसवां का क्या होगा? डी, कुशाग्र बुद्धि वाले बच्चों को जो है समायोजन में समस्या आएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, किसी शिक्षक को यदि यह लगता है कि उसका एक विद्यार्थी जो पहले विषय वस्तु को भली प्रकार सीख रहा है, सीख रहा था, उसमें स्थिरता आ गई है, तो उसे <coughs> शिक्षक को उसे क्या करना चाहिए? पहला देखिए, सीखने की प्रक्रिया की स्वाभाविक स्थिति मानना चाहिए। दूसरा, विद्यालय को स्पष्टता से पढ़ाना चाहिए। तीसरा, विद्यार्थी को प्रेरित करना चाहिए। चौथा, उपचारात्मक शिक्षण करना चाहिए। बेस्ट आंसर क्या है? विद्यार्थी को प्रेरित करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर बारह, बच्चे के सामाजिक विकास में का विशेष महत्व है। किसका पहला है खेल का, दूसरा है बाल साहित्य का, तीसरा है दिनचर्या का और चौथा है संचार माध्यम का। तो बालक के सामाजिक विकास में सबसे अधिक महत्व किसका है? खेल का है। खेल का महत्व ज़्यादा है। <coughs> क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, भाटिया बैटरी का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके परीक्षण हेतु किया जाता है? पहला व्यक्तित्व, दूसरा बुद्धि, तीसरा सृजनात्मकता, चौथा अभिवृद्धि। ये प्रश्न आपको याद करना होगा। ये इसका बेस्ट आंसर क्या होगा? बुद्धि। ठीक है, अब भाटिया का बैटरी का प्रयोग का डिटेल देखिए क्या होता है। <coughs> भाटिया बैटरी का प्रयोग क्या हुआ था? वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में प्रोफेसर सी एम भाटिया ने एक निष्पादन बुद्धि परीक्षण का निर्माण किया। इसमें पांच प्रमुख बौद्धिक परीक्षण हैं तथा यह Bhatia battery of performance state test कहलाता है। तो इन्होंने किस पे प्रयोग किया था? देखिए यहाँ क्लियर है, बुद्धि परीक्षण के। इसलिए आंसर क्या देंगे इसमें कि भाटिया बैटरी का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके परीक्षण हेतु किया जाता है? व्यक्तित्व, बुद्धि, सृजनात्मक और व्यक्ति। क्या होगा? बुद्धि। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा हो लाइक जरूर करना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, चौदह, कोहलबर्ग का विकास सिद्धांत निम्न में से किससे संबंधित है?
यहाँ भी आपको एक डिटेल देना होगा। कोहलबर्ग का देखिए, भाषा विकास से संबंधित है। दूसरा, संज्ञानात्मक विकास से संबंधित है। तीसरा, नैतिक विकास से संबंधित है। चौथा, सामाजिक विकास से संबंधित है। आप दो सेकंड में सोच के बताओ, दस सेकंड में कौन सा आंसर होगा, बता चुका हूँ। कोहलबर्ग ने किस पे दिया था? कोहलबर्ग ने कहा था बालक का विकास उसके नैतिक विकास से होगा, इसलिए इसका बेस्ट आंसर कौन सा होगा? सी। इसका डिटेल देखिए यहाँ पे। भाषा विकास का सिद्धांत किसने दिया था? चोमस्की। संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत पियाजे, नैतिक विकास का सिद्धांत लॉरेंस कोहलबर्ग और सामाजिक विकास का सिद्धांत वाइगोत्स्की। हम लोग प्रश्न में यही है, नैतिक विकास का किसने दिया था? लॉरेंस कोहलबर्ग, वहाँ कोहलबर्ग लिखा हुआ है। क्या क्लियर हो रहा है आपको? देखिए, भाषा का सिद्धांत क्या आपने पढ़ा अभी? चॉम्स्की ने दिया था। संज्ञानात्मक विकास किसने दिया था? जीन पियाजे ने दिया था या पाइगेट ने दिया था? नैतिक विकास यही लॉरेंस कोहलबर्ग ने दिया था और सामाजिक विकास वाइगोत्स्की ने दिया था। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, शिक्षण प्रक्रिया में निम्नलिखित में से किसका भली प्रकार ध्यान रखना चाहिए? शिक्षण प्रक्रिया में किसका भली प्रकार ध्यान रखेंगे? पहला है विद्यार्थियों की सक्रिय सहभागिता, दूसरा अनुशासन और नियमित उपस्थिति, तीसरा गृह कार्य की जांच में लगन, चौथा विषय वस्तु का कठिनाई स्तर। इसमें बेस्ट आंसर क्या होगा? विद्यार्थियों की सक्रिय सहभागिता। आंसर जो है सही है। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, निम्नलिखित व्यक्तियों में से कौन अपने बच्चे बच्चों को आंतरिक प्रेरणा दे रहा है? पहला है फादर रॉबर्ट अपनी कक्षा के उन बच्चों को चॉकलेट देते हैं जो अच्छा व्यवहार करते हैं। दूसरा है अगली कक्षा में कक्षोन्नति पाने पर नंद कुमार अपने पुत्र को कहानी की पुस्तक देते हैं। तीसरा, अपने पुत्र के जन्म दिवस पर गिरजेश कुमार दावत देते हैं। चौथा, विज्ञान विषयों में सर्वोच्च अंक पाने वाले राकेश कुमार अपने पुत्र की प्रशंसा करते हैं। तो सोलह का सबसे बेस्ट आंसर क्या लग रहा है बताइए आप लोग? सोलह का सबसे बेस्ट आंसर डी, विज्ञान विषयों में सर्वोच्च अंक पाने पर राकेश कुमार अपने पुत्र की प्रशंसा करते हैं। ठीक है, और आपको बताए थे कि अभिप्रेरणा दो प्रकार का होता है, एक बाह्य अभिप्रेरणा, दूसरा आंतरिक अभिप्रेरणा। आंतरिक अभिप्रेरणा मतलब जैसे कोई बालक बचपन से सोचे मैं डॉक्टर बनूंगा और आगे चल के वैसा ही काम करे और आगे डॉक्टर बन जाए, तो वो क्या होता है? आंतरिक अभिप्रेरणा। आंतरिक अभिप्रेरणा में क्या होता है? बालक को सुख और संतोष मिलता है। दूसरा होता है बाह्य अभिप्रेरणा, जो समय की परिस्थितिवश या वातावरण की परिस्थितिवश व्यक्ति मोटिवेट हो जाए तो उसे बोलते हैं बाह्य अभिप्रेरणा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, पूर्वाग्रही किशोर किशोरी अपने के प्रति कठोर होंगे। यानी पूर्वाग्रही किशोर किशोरी पहला है समस्या के प्रति, जीवन शैली के प्रति, संप्रत्यय के प्रति, वास्तविकता के प्रति। तो याद रखिएगा पूर्वाग्रही किशोर किसे कहते हैं? तो जो पहले से ग्रसित होगा, इसका बेस्ट आंसर है जीवन शैली। देखिए अभी आप डिटेल देखना है आपको, क्वेश्चन नंबर सत्रह का डिटेल है। लैंगिक पूर्वाग्रह किसे कहते हैं? लैंगिक पूर्वाग्रह से मतलब है किसी लिंग विशेष के प्रति ग्रसित भावना। पूर्वाग्रही किशोर मतलब वह किशोर जो पहले से किसी विचार से ग्रसित हो, उसे पूर्वाग्रही किशोर कहा जाता है। लैंगिक पूर्वाभास मतलब किसी लिंग विशेष के प्रति पहले से जो अनुभव होता है उसे लैंगिक पूर्वाभास कहा जाता है। लैंगिक विभिन्नता किसे कहते हैं? लिंग में विभिन्नता, जैसे स्त्री पुरुष में विभिन्नता लैंगिक विभिन्नता कहलाता है। आप ये डिटेल जानेंगे, ऐसे प्रश्न अगर दोबारा टीटी में आ जाए तो आपसे गलत नहीं होना है। क्लियर है कि पूर्वाग्रही किशोर किशोरी अपने किसके प्रति कठोर होते हैं? तो जीवन शैली के प्रति कठोर होते हैं। क्वेश्चन नंबर देखिए नेक्स्ट है, संज्ञानात्मक विकास के चार चरण चरणों चार चरणों किसने दिया था? संवेदिक पेशी, पूर्व संक्रियात्मक, स्थूल संक्रियात्मक, औपचारिक संक्रियात्मक की पहचान किसने किया था? बताइए। पहला दिया है हिलगार्ड ने, दूसरा स्टार्ट ने, तीसरा हरलाक ने, चौथा पियाजे ने। याद रखिएगा चार क्रमिक विकासात्मक अवस्था को किसने दिया था? बिल्कुल फेमस प्रश्न है, आंसर होगा जीन पियाजे। ठीक है, बार बार जीन पियाजे आते हैं और डिटेल इसका क्लास में मैं आपको लिया भी था। देखिए जीन पियाजे के चार प्रमुख विकासात्मक अवस्था कौन कौन है? पहला संवेदी पेश, पेशी अवस्था या इंद्रिय जनित गामक अवस्था जन्म से दो वर्ष की होती है। दूसरा है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था दो से सात वर्ष की होती है। तीसरा है स्थूल संक्रियात्मक अवस्था या मूर्त संक्रियात्मक अवस्था सात से ग्यारह वर्ष की होती है। औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था या मूर्त संक्रियात्मक अवस्था ग्यारह से अठारह वर्ष की होती है। ये बिल्कुल आपको रटना होगा। आप मेरा अनुभव है जीन पियाजे ज़्यादा पूछते हैं और ये चारों इनके जो है क्रमिक विकासात्मक सिद्धांत को रटना ही पड़ेगा आपको। और किसको क्या कहते हैं या करके मैं लिखवा दिया हूँ, आप नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए उन्नीस, किस अधिगम वैज्ञानिक ने बाल अधिगम विकास में पुरस्कार को महत्व नहीं दिया? ये भी प्रश्न समझने लायक है। इस प्रश्न का संबंध किसी सिद्धांत से है। जैसे मैं आपसे पूछूं कि बताइए पुनर्वलन सिद्धांत के जनक इसमें से कौन है? स्किनर। मैं पूछूं कि अपुनर्वलन सिद्धांत के जनक कौन है? बताइए। गुथरी और वाटसन। जैसे देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह में देखिए, इक्कीस में देखिएगा, पुनर्वलन सिद्धांत के जनक क्या हो जाएंगे? स्किनर। अपुनर्वलन सिद्धांत के जनक वाटसन एंड गुथरी। यानी रिफोर्समेंट दोबारा पुनर्वलन नहीं देना चाहते हैं। पुनर्वलन ही एक माध्यम होता है जो बालक को तुरंत पुरस्कार के रूप में मिलता है। प्रश्न क्या है? प्रश्न है कि किस अधिगम मनोवैज्ञानिक ने बाल अधिगम विकास में पुरस्कार का महत्व नहीं दिया? और यहाँ पुनर्वलन का सिद्धांत के जनक कौन है, यानी पुरस्कार नहीं दिया जा रहा है, तो आंसर हो जाएंगे वाटसन और गुथरी। वाटसन है नहीं तो बेस्ट आंसर होंगे आपके गुथरी।
बाईस, ये तो रटना पड़ेगा आपको। देखिए संवेग व्यक्ति की उत्तेजित दशा है। मैं एक क्लास ऐसा भी लूँगा जिसमें सिर्फ जो है कथन होंगे। संवेग व्यक्ति की उत्तेजित दशा है, यह कथन किसने कहा था? तो इसके लिए चार इंपॉर्टेंट कथन मैं लिखवा रहा हूँ, आप नोट कर लीजिएगा, कापी भी इसको रोक के वीडियो को। जैसे संवेग व्यक्ति की उत्तेजित दशा है, किसने कहा था? वुडवर्थ ने कहा था। क्लियर है। संवेग व्यक्ति की जटिल दशा है, किसने कहा था? ड्राइवर ने कहा था। टाइपिंग मैं ही करता हूँ, थोड़ा सा इसका मिस्टेक हो गया होगा नीचे से। संवेग व्यक्ति की रागात्मक दशा है, रागात्मक मतलब किसने कहा था? रास ने कहा था। संवेग व्यक्ति की आवेशित दशा है, किसने कहा था? जर्सिल ने कहा था। क्लियर, आप बिल्कुल याद रखना, रागात्मक र से रागात्मक और र से रास, ये तो याद हो जाएगा। उत्तेजित एक्साइटमेंट वुडवर्थ ने कहा था, जटिल ड्राइवर ने कहा था, आवेशित जर्सिल ने कहा था। अब बताइए इसमें से बेस्ट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर बाईस देखिए, व्यक्ति संवेग व्यक्ति की उत्तेजित दशा है, यह कथन किसका है? तो वुडवर्थ का है। चारों आप कथन ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा और ऐसे आप जरूर रटिएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए, शैक्षिक विकास में मूल्यांकन का अर्थ क्या है? शैक्षिक विकास में मूल्यांकन का पहला ऑप्शन दे रखा है कि छात्रों की प्रगति का आकलन करना, दूसरा कक्षा अभिलेखों का मूल्यांकन, तीसरा कार्य निष्पादन का मूल्यांकन, चौथा ज्ञान क्षमता का मूल्यांकन। बताइए सबसे बेस्ट आंसर क्या होगा? शैक्षिक विकास में मूल्यांकन का अर्थ है छात्रों की प्रगति का आकलन। तेईस, तेईस का क्या हो जाएगा? तेईस का ए, छात्रों की प्रगति का आकलन। चौबीस देखिए, माँ बाप के साय से बाहर निकलकर अपने साथी बालकों के संगत को प्रसन्न प्रसन्न करना संबंधित है। किससे संबंधित है? माँ बाप के साय से बाहर निकलकर अपने साथी बालकों के संगत को प्रसन्न पसंद करना संबंधित है किशोरावस्था से, पूर्व बाल्यावस्था से, उत्तर बाल्यावस्था से, शैशव बाल्यावस्था शैशवावस्था से। ठीक है, आपको इस प्रश्न का उत्तर स्वयं देना है। बताइए। देखिए, पहली बात, माँ बाप के साय से बालक प्रारंभ होता है कब? जब वो पहली कक्षा में यानी छः वर्ष की उम्र का होता है। और माँ बाप उसको केयर करते हैं कब तक? आठ नौ तक की अवस्था को, यानी छः से नौ तक की अवस्था को पूर्व बाल्यावस्था कहते हैं। यानी पूर्व बाल्यावस्था तक माँ बाप के साये में ही लगभग रहता है। और बाहर कब निकलता है? उत्तर बाल्यावस्था में, यानी नौ से बारह वर्ष की अवस्था में क्या होता है? वो अपनी माँ बाप के साये से निकलता है। बेस्ट आंसर है, नौ से बारह वर्ष भी कह सकते हैं। क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखा जाए, सीखने का प्राथमिक मूलभूत नियम संबंधित है किससे? सीखेंगे कब आप? जब अभ्यास कार्य से, दूसरा परिणाम की अपेक्षा से, तीसरा प्रशंसा से, चौथा तत्परता से। याद रखिएगा, थार्नडाइक ने नियम दिया था, सीखने का प्राथमिक मूलभूत नियम किससे? तत्परता से। जब तक आप स्वयं तैयार नहीं होंगे, तत्पर नहीं होंगे, तब तक कोई चीज़ आप जल्दी सीख नहीं सकते। क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखिए, मानसिक परिपक्वता की ऊंचाइयों को छूने के लिए प्रयत्नरत रहना संबंधित है किससे? किशोरावस्था से, प्रौढ़ावस्था से, पूर्व बाल्यावस्था से और उत्तर बाल्यावस्था से। बताइए इसका सबसे बेस्ट आंसर क्या होगा? मानसिक परिपक्वता की ऊंचाइयों को सबसे पहले कि मानसिक परिपक्वता आ जाती है, बिल्कुल मेच्योरिटी आ जाती है किसमें? प्रौढ़ अवस्था में। तो मानसिक परिपक्वता की ऊंचाइयों को छूने के लिए प्रताड़ना संबंधित है प्रौढ़ अवस्था से। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखिए, सीखने की प्रक्रिया को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन है? पहला देखिए, पहला है अनुकरण, दूसरा है प्रशंसा एवं निंदा, तीसरा प्रतियोगिता, चौथा सभी। आंसर क्या होगा इसमें? सभी। यानी सीखने की प्रक्रिया को प्रभावित करने वाला अनुकरण आप करेंगे तो सीखने की प्रक्रिया प्रभावित होगी, प्रशंसा करेंगे तो उसे वो मोटिवेट होगा, उद्दीपन मिलेगा, निंदा करेंगे दंड मिलेगा, यानी सीखने की प्रक्रिया प्रभावित हो रही है। तीसरा प्रतियोगिता होगा तो फर्स्ट और आगे होना चाह जाएगा, पास होना चाहेगा, सीखने की प्रभावित होगा और इसलिए प्रमुख कारण क्या हो जाएगा? सभी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, बालकों के सीखने में प्रेरणा को किस रूप में उपयोगी माना जाता है? प्रेरणा को किस रूप में उपयोगी माना जाएगा? पहला देखिए, बालक की व्यक्तित्वता का आदर, दूसरा पुरस्कार एवं दंड, तीसरा प्रशंसा एवं भर्त्सना, चौथा उपयुक्त सभी। सबसे बेस्ट आंसर क्या होगा? बालक के सीखने में प्रेरणा को किस रूप में उपयोगी माना जाता है? तो उपयुक्त सभी, आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर उनतीस देखिए, निम्नलिखित में से किस एक से शिशु के अधिगम को सहायता नहीं मिलती? पहला अनुकरण, दूसरा अभिप्रेरणा, तीसरा स्कूल का बस्ता, चौथा पुरस्कार। बताइए, ये सबसे आसान प्रश्न है। निम्नलिखित में से किस एक से शिशु के अधिगम को सहायता नहीं मिलती? तो वो आंसर है स्कूल का बस्ता। एक और नया प्रश्न आप बताइए, बिन बच्चों के बोझ शीर्षक किसने दिया था? यह शीर्षक प्रोफेसर यशपाल ने दिया था। प्रोफेसर यशपाल कौन थे? यूजीसी के अध्यक्ष थे, भूतपूर्व अध्यक्ष थे। आखिरी प्रश्न, स्वकेंद्रित अवस्था होती है बालक के। आप बताइए, स्वकेंद्रित अवस्था बालक की होती है पहला जन्म से दो वर्ष तक, तीन से छः वर्ष तक, सात से किशोरावस्था तक और किशोरावस्था। स्वकेंद्रित अवस्था या आत्मकल्याण की अवस्था से जुड़ा होता है। किसने कहा था? लॉरेंस कोहलबर्ग ने कहा था। तो स्वकेंद्रित अवस्था होती है बालक के जन्म से दो वर्ष का। बेस्ट आंसर क्या होगा? ए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे लाइक करना। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।